नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल JDComputer में। दोस्तों आज की टाइपिंग स्पीड है 40 शब्द प्रति मिनट की गति से। टाइपिंग शुरू होगी 5 सेकंड बाद। स्टार्ट। अभियुक्त मानसिंह के विरुद्ध धारा 295 भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत आरोप है। फुल स्टॉप। अभियोजन पक्ष का कथन संक्षेप में इस प्रकार है कि दिनांक 22/02/2014 को सुबह 9 बजे करीब फरियादी को महेश ने बताया कि बावन नदी के किनारे महादेव वाले हार पर बने शंकर जी के चबूतरा में रखे शिवलिंग की पिंडी को गांव पचमा के मानसिंह अहिरवार कुल्हाड़ी मारकर तोड़ दिया है तथा चबूतरे के पत्थर पर भी कुल्हाड़ी मारी है। फुल स्टॉप। फिर वह और गांव के महेश कॉमा घनश्याम कॉमा मनसाराम तथा गांव के अन्य लोगों के साथ घटना स्थल पर जाकर देखा तो शिवलिंग की तीनों तरफ की पिंडी टूटी है। फुल स्टॉप। तत्पश्चात घटना की प्रथम सूचना रिपोर्ट थाना राहतगढ़ में की गई। फुल स्टॉप। अपराध विवेचना में लिया गया। फुल स्टॉप। अभियुक्त के विरुद्ध प्रथम दृष्टया अपराध प्रमाणित पाए जाने पर गिरफ्तारी पत्रक के अनुसार अभियुक्त को गिरफ्तार किया गया। फुल स्टॉप। विवेचना पूर्ण होने पर अभियोग पत्र न्यायालय में प्रस्तुत किया। फुल स्टॉप। दिनांक को अभियुक्त एवं फरियादी के मध्य राजीनामा हो जाने से राजीनामा आवेदन पत्र पेश किया गया था। फुल स्टॉप। परंतु धारा दो सौ पंचानवे भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत अपराध अमानवीय होने से उभय पक्ष द्वारा राजीनामा आवेदन पत्र निरस्त किया जा चुका है। फुल स्टॉप। पैरा लेंगे। अभियुक्त को धारा दो सौ पंचानवे भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत अपराध के आरोप सुनाए जाने पर अभियुक्त ने अपराध करना अस्वीकार किया तथा विचारण चाहा। फुल स्टॉप। अभियुक्त ने धारा 313 दंड प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत अभियुक्त परीक्षण में यह व्यक्त किया है कि वह निर्दोष है, कॉमा उसे झूठा फंसाया गया है। फुल स्टॉप। बचाव पक्ष द्वारा बचाव साक्षी के रूप में किसी भी साक्षी के कथन नहीं कराए गए हैं। फुल स्टॉप। पैरा लेंगे। अभियोजन पक्ष के कथनांक तथा अभिलेख पर आई कॉमा साक्ष्य के अनुसार इस प्रकार के निराकरण हेतु मेरे समक्ष निम्न विचारणीय प्रश्न है। फुल स्टॉप। क्या अभियुक्त ने 21/02/2014 को 12 बजे थाना राहतगढ़ अंतर्गत बावन नदी के किनारे महेश पटेल का खेत का चबूतरा कॉमा ग्राम पचोहा में रखे शिवलिंग की पिंडी को लोगों के धर्म का अपमान करने के आशय से शिवलिंग को कुल्हाड़ी मारकर तोड़कर क्षतिग्रस्त किया। प्रश्नवाचक चिन्ह। पैरा लेंगे। सकारण निष्कर्ष विचारणीय प्रश्न क्रमांक का निराकरण। इस संबंध में फरियादी तिजई ने न्यायालयीन कथन में बताया है कि वह अभियुक्त मानसिंह को जानता है। फुल स्टॉप। घटना उसके कथन दिनांक से जीरो दो साल पहले की बावन नदी के पास बने शंकर जी के मंदिर की है। फुल स्टॉप। घटना दिनांक को उक्त साक्षी जब पुलिस को लेकर गया कॉमा तब शंकर जी की मूर्ति फूटी हुई थी। फुल स्टॉप। उक्त साक्षी ने बताया है कि गांव के कुछ लोग जब जल चढ़ाने गए थे कॉमा उन्होंने उसे आकर बताया था कि शंकर जी की मूर्ति फूटी है। फुल स्टॉप। उक्त साक्षी ने बताया है। फुल स्टॉप।